दोस्तो उल्लू के बच्चे कुछ इस प्रकार से सोते हैं क्योंकि इनके सर का वजन पूरे बॉड़ी के मुकाबले काफी जादा होता है पिग्मी मॉर्मसेट दुनिया के सबसे छोटे बंदर हैं एक वयस्क बंदर का वजन मातर 100 ग्राम तक ही होता है क्वाला के बच्चे जन्म के समय लगबग 2 सेंटीमीटर और 1 ग्राम के होते हैं क्वाला के पेट में भी बच्चों को बैठाने के लिए कंगारो जैसी थैली होती है डॉल्फिन के बच्चे पानी के अंदर ही पैदा होते हैं एक पांडा का बच्चा जन्म के समय 90-110 ग्राम तक कहीं होता है जबकि बड़े होने पर वो 120 किलो ग्राम तक वजनी हो जाता है